भाई बहुत खुश होकर यहाँ पर मैं उतर रहा था कि कोई नहीं आ रहा, सिर्फ और सिर्फ मेरी टीम आ रही है। लेकिन फिर उतरने के बाद पता चलता है जहां पर मैं उतरा वहीं पर दो स्क्वाड उतरी है। फटाफट गन उठाता हूँ, तब तक बंदे भाग जाते हैं गन उठाने के लिए। और मुझे एक बंदा दिखता है जिसको मैं एक शॉट देता हूँ, डैमेज तो उसको होता है, दूसरे बंदे को भी डैमेज देता हूँ, लेकिन भाई नॉक में किसी को भी नहीं कर पाता। ऑब्वियसली मेरे पास कार 98 थी जिसका डैमेज भी अब कम हो चुका है, तो मैं लूट के लिए भागता हूँ, मुझे कोई अच्छी सी गन मिल जाए। और यहाँ पर मुझे गन मिल जाती है, ऑटो गन उजी भी मिल जाती है और अब मजा आने वाला है। लेकिन मैं भूल गया, मैंने उजी उठाई नहीं और यहाँ पर निकल लिया एक गन उठाकर, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आगे चल के हमें तगड़ी सी गन मिल जाती है। और अब देखो क्या होता है। पहले तो मैं ढूंढ रहा था कि भाई जो इतने सारे बंदे आए थे वो गए तो गए कहां पर। और अब यहाँ पर जो back to back back to back fight चालू हो जाती है ना, बस देखते जाओ बहुत मजा आने वाला है। लेकिन तब तक hit the like button guys, जिसने भी अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया जल्दी जल्दी लाइक का बटन दबा दो। एम करते हैं सात हजार लाइक के लिए, आठ हजार लाइक के लिए। Back to back back to back मुझे खुद नहीं पता चला कि मैंने कितने बंदों को नॉक कर दिया। और यहाँ पर मेरा किल प्रॉपरली चोरी हुआ है, बंदे को पूरा डैमेज मैंने दिया था, लेकिन भाई हमारे टीममेट ने जो यहाँ पर किल चुरा लिया। कुल मिलाकर तीन बंदे के किल हमको यहाँ पर मिल चुके हैं। बाहर मुझे आवाज आई किसी की तो बाहर आ जाता और यहाँ पर मुझे दिखता है कि यहाँ पर एक मुर्गा खड़ा है जिसको भाई मतलब फ्री का किल आप बोल सकते हो। मुझे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन देखता हूँ कि मेरे टीममेट को किसी ने यहाँ पर नॉक कर दिया है, तो बस आ जाता हूँ अपने टीममेट का बदला लेने के लिए। एक बंदे को नॉक किया जिसका नाम था bgmi, मतलब बंदे ने गेम का नाम ही अपना नाम रख लिया, बहुत बढ़िया। पहले मुझे लगा कि ये बंदा जो मेरे ऊपर रश कर रहा है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो तो बॉट था भाई। बंदा तो ये था, ये क्या कर रहा था भाई, ये बॉट बॉट उसको इसको कैसे नहीं मारा, बॉट इसके पास से आए लेकिन मेरे को मारने के लिए आए। मुझे ये चीज समझ नहीं आई क्या चीज थी। इस बंदे को बड़ी देर से मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये बंदा भागने की कोशिश कर रहा है बड़ी देर से। सोनू टू इस बंदे का नाम था कुछ, और इस बंदे ने मेरी लिटरली नॉक करके फिनिश करके पेटी बना दी। अब देखना इस बंदे को हम कैसे मारते हैं। यहाँ पर मैं रिकॉल होकर वापस आ गया और ज़ॉम्बी उधर देख रहा था, मतलब उधर बंदा जरूर है। सीन यहाँ पर क्या हुआ देखो, मेरे दोनों टीममेट नॉक हो गए और ये सोनू भी नॉक हो गया, लेकिन सोनू को हमने फिनिश कर दिया। मतलब हमने जो है भाई बदला ले लिया, जो उसने हमको मारा था ना भाई, उसका उस चीज़ का बदला यहाँ पर मैंने ले लिया फाइनली।
लेकिन बंदा वापस आया था रिकॉल होकर हमको मारने के लिए। बस देखते जाओ। और ये उसी का टीममेट था। आराम से लूट के यहाँ से निकलने का सोचता हूँ मैं, लेकिन यहाँ पर आने के बाद पता चलता है कि सीन तो कुछ और ही है। सीधे मेरे टीममेट को नॉक कर दिया। तो मैं ज़्यादा वेट नहीं करता हूँ, मैं सीधा इसको फिनिश करता हूँ। मुझे लगा और बंदे, लेकिन ये अकेला ही था यहाँ पर। और अपने टीममेट को रिवाइव करता हूँ। और फिर देखना यहाँ पर क्या सीन होता है, क्योंकि जिस घर के ऊपर मैं हूँ, इस घर के अंदर एक बंदा है और इतनी देर से है, वो हमको पता ही नहीं चला। बाद में हमें आवाज़ आई तो पता चला कि यहाँ पर एक बंदा है जो इंतज़ार कर रहा है हमारा। लेकिन भाई ये मौली पता नहीं किसने फेंकी थी, मौली मेरे को लग गई और किल मेरे टीममेट को चला गया। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। और यहाँ पर जो है इस बंदे को आराम से मार दिया, ये पता नहीं कहाँ जाने की कोशिश कर रहा था। पहले मुझे लगा कि बॉट है, लेकिन भाई ये बॉट नहीं था, ये रियल बंदा था। मतलब पता नहीं ऐसे ओपन में क्यों भाग रहा था इधर से उधर, उसके पीछे गाड़ी खड़ी थी लेकिन बंदे ने गाड़ी भी नहीं उठाई। उसको लूट के वहाँ से मैं गाड़ी उठा लेता हूँ और पता चलता है कि यहाँ पर नीचे ड्रॉप गिरा है और यहाँ पर बंदे हैं, फाइट हो रही है और एक टीम अब बस खत्म होने वाली है। सबसे पहले घर की छत के ऊपर चला गया, जो कि मेरी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि इस वजह से मेरे टीममेट ने जो है किल चुरा ली है। लेकिन इस चीज़ का एक फ़ायदा भी हुआ, जो किल हमें नहीं मिल सकते थे वो भी किल हमें मिल गए। अब यहाँ पर इतने सारे ग्रेनेड कर दिए थे मैंने, मुझे लगा कि किल तो मेरे पास ही आने वाला है, लेकिन ऐसा कुछ होता ही नहीं है कि ये किल भी मेरे टीममेट को चला जाता है। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चौदह किल स्टिल हमारे हो चुके हैं, दस बंदे अभी और बचे हैं। अब देखना ये कि हमें इसमें से कितने किल मिलते हैं।
Watch out! Marked a location.
भाई हमने तो पूरी कोशिश की थी अपने टीममेट को बचाने की, लेकिन नहीं बचा पाए। और यहाँ पर एक तगड़ा मुकाबला होता है ग्रोजा वर्सेस ग्रोजा का, और यहाँ पर हम ये मुकाबला जीत जाते, लेकिन बंदे ने भी काफ़ी अच्छे तरीके से हमारी जो हेल्थ है वो कम करके रखी थी। घुमा फिरा कर मेरे जो दो टीममेट्स थे यहाँ पर मर चुके थे, और जो नंबर वन वाला टीममेट था वो भी अब मरने वाला था, क्योंकि उसकी हेल्थ देख सकते हो वो नॉक था और जोन के बाहर था, उसको बचाना इम्पॉसिबल था मेरे लिए। अब मैं अकेला बचा और क्या गाइज मैं अकेला चिकन डिनर दिला पाऊंगा मेरे सभी टीममेट को या फिर नहीं। चलिए देखते गाइज।
एम टू फोर काढले मार रे।
मैं कंफ्यूज था कि ये बंदा ही है कि क्या है, बट मैंने फायर कर दिया।
अब भाई ये सबसे बढ़िया चीज़ लगती है मुझे, आपको गाड़ी वाड़ी ढूँढने की ज़रूरत नहीं और इसका स्पीड जो है काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है। अब ये जो बंदा लेटा हुआ था, ये मेरे को बहुत देर से मार सकता था, लेकिन इसने नहीं मारा। तो फिर मैंने आके इसको बजा दिया।
Awesome.
अब घुमा फिर अगर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दो बंदे और बचे हैं। और ये क्या हुआ? ये हुआ क्या? ये क्या हुआ गाइज? दो बंदे और बचे थे, मैंने कुछ भी नहीं किया, एक गोली भी नहीं चलाई और बंदा मरा कैसे?
Victory belongs to us.
मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
We're the best.
देखते गाइज किसका आंसर सही होता है। चिकन डिनर कैसे मिला वो कमेंट करके बताओ, मैं देखता हूँ कौन सही आंसर देता है। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, लव you.